Welcome friends, आज हम लोग एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं जिसका नाम हमेशा लिया जाता है कि it is considered as one of the most successful international organisation. क्या है ये? अभी अभी करंट अफेयर्स में भी इसका नाम चल रहा था, ASEAN. तो चलो देखते हैं ASEAN इन डिटेल में क्यों पढ़ना जरूरी है। ASEAN है association for South East Asian nation. Then comes the next question कि सर है क्या एग्जैक्टली है? Association for South East Asian nation, मतलब ये कौन से नेशन से बिलोंग करती है? Southeastasia के जो नेशन से उन्होंने आके किया है। क्या है ये exactly? It is a regional grouping. Regional grouping किया है। कब एस्टैब्लिश किया? 1967 में बैंकॉक डिक्लेरेशन से। Then comes the next question कि सर जरूरत क्या पड़ी? पाँच देशों ने डिसाइड किया कि एक आते हैं और एक रीजनल ग्रुपिंग करते हैं। ऐसा कारण क्या होगा? अब देशों के नाम देखो फिर समझ में आएगा। Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. Don't think इसमें से बहुत से देश बहुत ही छोटे थे। और 1967 मतलब पीरियड कौन सा था? कोल्ड वॉर का था, आइदर आप प्रो यूएस हो या फिर प्रो यूएसएसआर। इतना ही नहीं, 1965 इंडिया पाकिस्तान वॉर भी हुआ था। That itself means ये छोटे-छोटे देश ऑब्वियसली इस इशू में अपना क्या चाहते थे? सिक्योरिटी चाहते थे। और दूसरा क्या? इकोनॉमिक कोऑपरेशन। तो इन्होंने डिसाइड किया कि भाई एक काम करते हैं, इकोनॉमिक और सिक्योरिटी के लिए सब लोग एक साथ आते हैं। सो प्रमोट क्या करना था? इकोनॉमी और सिक्योरिटी कोऑपरेशन। पहले कितने देश थे? फाउंडिंग पाँच, और धीरे-धीरे ये संख्या बढ़ गई और आज की तारीख में है दस। सो इनका मोटो क्या है? One vision, one identity and one community. One vision, one identity, one community, ASEAN way जिसे ये मोस्टली बोलते हैं। सेक्रेटरीट कहाँ है? जकार्ता, इंडोनेशिया। ये क्वेश्चंस प्रीलिम्स में आ सकते हैं मोस्टली। टोटल पॉपुलेशन कितना है? 683 मिलियन, मतलब साइजेबल पॉपुलेशन है। बट इससे भी बड़ी बात है, इसका जो टोटल जीडीपी है ये है अप्रोक्सीमेटली 3.6 ट्रिलियन। मैं रिपीट कर रहा हूं, 3.6 ट्रिलियन, मतलब टॉप 7 में ये आता है। That shows the relevance of this particular group. मतलब आप छोटे-छोटे देश भी अगर एक आते तो क्या कर सकते हैं, इसका बेस्ट एग्जाम्पल अगर कुछ है तो वो है ASEAN. आगे चलते हैं फिर कि भाई ASEAN ने इतना सक्सेसफुल किया तो शायद सर सब एक जैसे होंगे इसलिए डेवलप हो गए। नहीं, ASEAN में अगर आप देखोगे तो बहुत डाइवर्सिटी है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, बहुत डाइवर्सिटी मिलेगी। चलो देखते हैं कैसे। अगर आप देखेंगे पर कैपिटल इनकम सिंगापुर का आपको दिखेगा 67,000 डॉलर के आसपास, वेरएज म्यांमार या बाकी देशों का है अराउंड साढ़े तेरह सौ डॉलर के आसपास। मतलब कितना बड़ा डिफरेंस है, बड़ा गैप है। मतलब एक बहुत ही रिच पर कैपिटल वाइज, एक बहुत ही पुअर।
इंडोनेशिया का पॉपुलेशन, अब दूसरा फैक्टर देखते हैं, 275 मिलियन मतलब 27 करोड़ के आसपास, तो ब्रुनेई का है 0.44 मिलियन, मतलब क्या साढ़े चार लाख के आसपास। सो कितना ट्रिमेंडस डिफरेंस है। ये डिफरेंस सिर्फ पर कैपिटल जीडीपी या पॉपुलेशन में नहीं है, तो अगर रीजन का पॉपुलेशन भी देखेंगे ना तो उसमें भी अलग-अलग आपको डाइवर्सिटी दिखेगी। कैसे? नॉर्मली हमें लगता है कि होमोजीनियस पॉपुलेशन होगा तो डेवलपमेंट होना फास्ट होता है, बट इसे भी ASEAN ने गलत ठहराया। कैसे? अगर आप ASEAN देशों की पॉपुलेशन देखोगे तो वहां पे आपको मुस्लिम भी मेजॉरिटी दिखेंगे, क्रिश्चियन भी है, बुद्धिस्ट भी है, हिंदू भी है और बाकी अदर रिलीजन के भी लोग हैं। मतलब क्या, एक ऐसा ग्रुप जिसमें इतनी बड़ी डाइवर्सिटी है, जिसमें देश छोटे-छोटे हैं, फिर भी उन्होंने बहुत कुछ अच्छा करके दिखाया, जिससे हमें भी बहुत कुछ सीखने के लिए है। नेक्स्ट भाई, इसके प्रिंसिपल क्या है फिर? ASEAN अगर इतना सक्सेसफुल हुआ है तो इसके प्रिंसिपल क्या है? देखो, देश तो छोटे-छोटे थे तो उन्होंने एक चीज तो डिसाइड की कि भाई एक दूसरे का इंडिपेंडेंस को रिस्पेक्ट करना चाहिए, एक दूसरे के टेरिटरी में इंटरफियर नहीं करना चाहिए, सोवेरनिटी, इक्वालिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी इसे प्रिजर्व करना चाहिए। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर नेबरिंग कंट्रीज है तो ऑब्वियसली डिस्प्यूट होना जायज है, बट डिस्प्यूट भी होते हैं तो फोर्स का यूज नहीं करना है। वो डिस्प्यूट कैसे सॉल्व करना है? डिस्प्यूट सॉल्व करना है पीसफुल मैनर में, ना कि फोर्स के मैनर से, और सहकार्य के माध्यम से सारे निर्णय लेने हैं और सभी को अपना नेशनल आइडेंटिटी प्रिजर्व करना अलाउ देना चाहिए। Don't think more और लेस पंचशील जैसे ही लग रही है। सो फाउंडिंग प्रिंसिपल काफी अच्छे हैं इसके। नेक्स्ट सर, ASEAN है अभी ऑर्गेनाइजेशन कहा आपने, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका वर्किंग भी तो होता होगा, इसकी कोई बॉडीज भी होती होगी। यस, ये सवाल mains as well as prelims में भी आ सकते हैं। Now listen, ASEAN का एक समिट होता है। अब समिट मतलब क्या होगा, वो एनुअली मिलते हैं। अब समिट है मतलब कौन सी बॉडी होगी, वो हाईएस्ट लेवल बॉडी, मतलब टॉप मोस्ट बॉडी जो पॉलिसी डिसीजंस लेती है या फिर डिस्कस करती है इंपॉर्टेंट इश्यूज। अब समिट में अगर इंपॉर्टेंट इश्यूज पे डिस्कशन होता है, डिसीजन होता है, तो वो उसे इंप्लीमेंट करने के बाद उसे ओवरसी करने के लिए भी तो कोई चाहिए, वो है कोऑर्डिनेटिंग काउंसिल। और ये इंप्लीमेंटेशन में सपोर्ट करने के लिए कौन है? ASEAN का सेक्रेटरीट। और रीजनल फोरम भी है, किसके लिए? ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप डायलॉग कर सकते हैं, किसके साथ? ASEAN member countries as well as other partner, मतलब इन्होंने बाकी लोगों को भी इनवाइट किया है। Now comes the most important part of the ASEAN, जो आपको एग्जाम में भी लिखना है और शायद ये इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि ASEAN में डिसीजन मेकिंग कैसे होता है। डिसीजन मेकिंग होता है मुसावरा एंड मुफारकत, नहीं समझा? बताता हूं। इसका मतलब है सिंपल भाषा में कंसल्टेशन एंड कंसेंसस। मतलब क्या, एक दूसरे से हम कंसल्टेशन करेंगे और फिर सहमति होगी तो ही निर्णय होगा। मतलब ना यहां सिंपल मेजॉरिटी ना यहां क्वालिफाई मेजॉरिटी। डिसीजन कैसे लेंगे? सर्वसहमति से लेंगे, जिससे वजह से इसका इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा है। नेक्स्ट, कि सर ASEAN की स्ट्रेंथ क्या है, ताकत क्या है? सबसे पहली ताकत जो हमेशा बोलता हूं, क्या? इकोनॉमी। अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है तो ही आपको रिस्पेक्ट किया जाएगा। और ASEAN ने दिखा दिया कि मिलिट्री पावरफुल नहीं है, but still you can be a influential on the global platform. और यही दिखाता है साढ़े तीन ट्रिलियन के ऊपर उनकी इकोनॉमी जा चुकी है 2022 में। ऑब्वियसली मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेड उनमें तो वो एक्सपर्ट है ही। नॉट ओनली दिस, एक्सपोर्टर के लिस्ट में भी उनका नंबर काफी ऊपर आता है। अब ये हो गया इकोनॉमिक एंगल। दूसरा क्या है, डोंट थिंक, कुछ देर पहले मैंने कहा कि ASEAN में अलग-अलग रिलीजन के लोग हैं। इससे होता क्या है, कल्चरल डाइवर्सिटी काफी अच्छी तरह से प्रिजर्व हो रही है। Cross cultural exchange and cooperation, इसका भी बेनिफिट ASEAN को मिला है। इतना ही नहीं, सभी को पता है एक साथ रहने का सबको फायदा है। इससे हुआ क्या, रीजनल पीस और स्टेबिलिटी दोनों अच्छी तरह से मेंटेन हो रहा है। इतना ही नहीं, ASEAN है कहां पे, अगर आप ठीक तरह से देखेंगे तो इंडियन ओशन के ये साइड में। सो डोंट यू थिंक यही एक एरिया है जहां से दुनिया का सबसे ज्यादा ट्रेड चलता है। So don't you think, for example Strait of Malacca. So can I simply say ASEAN ऐसे जगह पे लोकेटेड है जो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसका भी फायदा किससे होगा? जाहिर है ASEAN को ही। इतना ही नहीं, ASEAN ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स किए अलग-अलग कंट्रीज के साथ, मतलब ASEAN एज अ ग्रुप और बाकी countries, India, Japan, New Zealand, China, South Korea, ये कुछ एग्जाम्पल लिए मैंने। Then comes the next question कि सर ASEAN एकमात्र एग्जाम्पल है क्या दुनिया में इतना सक्सेस का? नहीं भाई, दूसरा भी एग्जाम्पल है, कौन सा? European Union. But European Union और ASEAN सेम है क्या फिर? नहीं, दोनों में अंतर है। नो डाउट दोनों भी सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन है, बट क्या अंतर है देखते हैं हम लोग। लिसन केयरफुली। अब यहां पे यूरोपियन यूनियन जो है वो एक सुप्रा नेशनल, मैं रिपीट करता हूं, यूरोपियन यूनियन जो है वो एक सुप्रा नेशनल है। मतलब क्या, यहाँ पे अलग-अलग नेशन एक साथ आते हैं और अपना थोड़ा से अधिकार वो एक ऊपर बॉडी को दे देते हैं। वेर ASEAN क्या है, सचमुच में एक इंटरनेशनल बॉडी है। दूसरा, यूरोपियन यूनियन में जो डिसीजंस होते हैं वो क्वालिफाइड मेजोरिटी से होता है, मतलब मेजोरिटी से होता है। ASEAN में जो डिसीजंस होते हैं वो कैसे होते हैं? मैंने थोड़ी देर पहले कहा था, सहमति से होता है, कंसेंसस से होता है। ASEAN किसी देश के एक दूसरे के मैटर में इंटरफेयर करता है क्या? नहीं करता भाई। बट यूरोपियन यूनियन कभी-कभी करता है, इंट्रूसिव पॉलिसी होती है। इतना ही नहीं, यूरोपियन यूनियन की क्या है? एक सिंगल करेंसी है। मैं फिर से बोलता हूँ, यूरो एक सिंगल करेंसी। ऐसी कोई करेंसी ASEAN की है क्या? ऐसी कोई करेंसी ASEAN की नहीं है। बट दोनों में सिमिलैरिटी भी है। क्या? यूरोपियन यूनियन की वजह से यूरोप में काफी हद तक स्टेबिलिटी, पीस और इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी हुआ। Don't you think ASEAN के वजह से इस एरिया में भी वही हुआ है? सो, दोनों में डेफिनेटली सिमिलैरिटी है, बट दोनों में अंतर भी है। I hope ये मैप, ये जो टेबल है, ये आपको मेंस के लिए काफी काम आएगा। सो, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, दोनों ने डेवलपमेंट अच्छा किया है, दोनों acted as a stabilising force, but दोनों में अंतर भी है। सो बेटर कौन सा है? जाहिर है बेटर ASEAN है, because ASEAN is a future. और ASEAN ने ये कैसे करके दिखा है? बाय ASEAN वे, उनका तरीका। देन कम्स द नेक्स्ट, कि सर फिर अपना saarc भी तो है साउथ साउथ एशियन नेशंस का, बट लिसन केयरफुली, ASEAN अगर रीजनल ग्रुपिंग का बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है दुनिया में, मैं फिर से रिपीट करता हूं, ASEAN दुनिया में बेस्ट एग्जाम्पल माना जाता है किसके लिए? रीजनल ग्रुपिंग में। तो saarc को कहा जाता है it is the worst example of regional grouping. मैं से किसे ऐसा क्यों? बिकॉज कभी अपने saarc ने कुछ अच्छा परफॉर्म किया, saarc बहुत अच्छा यूरोपियन यूनियन या ASEAN जैसा कर रहा है, ऐसा सुना है आपने? नहीं। saarc बहुत ही वर्स्ट एग्जाम्पल है। डज दैट मीन इसके लिए saarc रिस्पॉन्सिबल है? नहीं, इसके लिए ऑब्वियसली पाकिस्तान तो रिस्पॉन्सिबल है ही, बट इससे भी एक बड़ी बात जो नॉर्मली चर्चा में नहीं आती, कौन सी बात? मैंने कहा था कि ASEAN जो है, ASEAN जो है इसके फॉर्मेशन में लिसन केयरफुली एक एक्सटर्नल पुश था। मैं बोल रहा हूं एक्सटर्नल पुश था, कोई तो चाहता था कि इनका एक ग्रुप होना चाहिए जो सक्सेसफुल होना चाहिए। कौन था वो? नाइनटीन सिक्सटीज में वो था नन अदर देन यूएसए, जो कि सुपर पावर है। मतलब ASEAN बना ही था कुछ अच्छे कारणों के लिए, वेरेस अगर आप saarc का देखोगे तो ऐसा कोई एक्सटर्नल पुश नहीं था। दूसरा, saarc बनाते समय don't you think neighbouring country ने यह सोचा था कि इंडिया का हेजिमिनी या इंडिया का डोमिनेंस रोकने के लिए, जब उन्हें लगता था रोकने के लिए हम सारे एक आएंगे और इंडिया के ऊपर प्रेशर बिल्ड करते हैं। मतलब कैन आई सिंपली से इसको आपने स्टार्ट ही पॉजिटिव नोट पे किया था, वेरेज इसको आपने स्टार्ट ही किस पे किया था? Negative note. That's the reason ASEAN काफी हद तक सक्सेसफुल हुआ, not only in economic but other matters also, but SAARC बहुत मैटर्स में क्या हो गया? फेल हो गया। नेक्स्ट, कि सर saarc या ASEAN में फिर सब कुछ अच्छा ही चल रहा है? नहीं, अगर ये कहूँगा तो ये झूठ है, क्योंकि ये एग्जाम में भी क्वेश्चन आ सकते हैं। ASEAN के सामने भी चैलेंजेस है। कौन से चैलेंज? जो मैंने पहले बताया था। ASEAN का सबसे बड़ा मैंने प्लस पॉइंट बताया था कि वहाँ पे छोटे देश है, इलीट रिच देश है, पर कैपिटल हाई इनकम वाले है, लो इनकम है, बट इससे डोंट यू थिंक एक होता है कि इंक्लूसिव ग्रोथ नहीं हो रही है। दूसरा, रीजनल डिवाइड बहुत बढ़ चुकी है। रीजनल डिवाइड मतलब कुछ काफी आगे चले, कुछ बहुत पीछे। इतना ही नहीं, organise crime, corruption, red tapism and as usual जो हर जगह होता है क्रोनिक कैपिटलिज्म, ये इशू ASEAN में भी आ चुके हैं। इतना ही नहीं, रोहिंग्या का इशू जो हमने बीच में देखा वो अभी तक सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। सो इश्यूज है, यस। सो ये चैलेंजेस ASEAN को फेस करने हैं। तो नीचे के चैलेंजेस नहीं है, लिसन, ऊपर के जो चैलेंजेस मैंने दिखाया है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये जो चैलेंजेस मैं दिखा रहा हूँ ये ASEAN के अंदर के है, बट अब नीचे की जो मैं बात करूँगा ये सारों के लिए ASEAN के देश रिस्पॉन्सिबल नहीं है, समवन एल्स, किसी और की वजह से होने वाले ये चैलेंजेस। सो ऐसा कैसे हो सकता है, कोई बाहर का आके क्यों करेगा? है क्यों होगा चैलेंज? क्योंकि यूएस चाइना झगड़ा चल रहा है, राइवलरी बहुत एंड तक जा चुकी है, इतना कि शायद वॉर में भी वो कन्वर्ट हो सकती है। और इसी को कहते हैं थ्यूसिडिस ट्रैप। मतलब क्या? लिसन केयरफुली। चाइना क्या है? रिविजनरी पावर है। रिवाइजनरी पावर मतलब क्या? जो स्टेटस जो है उसे बदलना चाहता है। यूएस क्या है? यूएस स्टेटस को पावर है। नाउ स्टेटस को पावर मतलब क्या? जो है उसे कंटिन्यू करना चाहता है। अब ठीक तरह से देखो, नंबर एक पे है यूएसए और नंबर दो पे है चाइना। जैसे मैंने कहा कि चाइना रिवाइजरी पावर है, रिविजनरी पावर मतलब चाइना क्या चाहता है? इसे बदलने का। बट जो पावर नंबर वन पे है वो क्या चाहेगा? जो है वही कंटिन्यू करो, मतलब स्टेटस को। तो क्या लगता है आपको दोनों एक दूसरे की पोजीशन इतने आसानी से पीछे हटेंगे? नहीं। इसी को कहते हैं क्या इसमें वॉर हो सकता है? और इस वॉर में शायद जिनकी गलती भी ना हो उनको सजा मिले। मतलब क्या, ये वॉर के लिए थिएटर जो रहेगा वो शायद इंडो पैसिफिक भी हो सकता है या इंडो इंडियन ओशन भी हो सकता है। तो ASEAN country, South China Sea में अगर मैटर होता है तो ASEAN कंट्रीज को भी इश्यू होगा। तो बेचारे ASEAN कंट्रीज का क्या हाल होगा? तो ऑब्वियसली जो छोटे-छोटे पावर्स है, क्या वो चाइना से डील कर सकते हैं? नहीं, चाइना बहुत बड़ा ताकतवर देश हो चुका है अभी।
अब उनके पास दो ही ऑप्शन है। अब वो एक तो खुले से यूएस का भी साथ नहीं दे सकते या चाइना का भी। क्यों बताता हूं, क्योंकि यूएस में कुछ साल पहले, दो तीन साल चार साल पहले ट्रंप थे, तो ट्रंप ने अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी चलाई थी। अमेरिका फर्स्ट पॉलिसी की वजह से बहुत सारे ASEAN देश नाराज हुए थे, बिकॉज वो क्या चाहते थे, rule based order, free trade. तो वो गया यूएस का। दूसरा, चाइना का जिस तरह से प्रेशर टैक्टिक्स है, साउथ चाइना में जिस तरह से वो बिहेव करता है, इन्हें डर तो लगता है, बट भाई करे क्या आप। अब इनमें से जो दस में से कुछ देश है, शायद शायद ऐसा भी तो हो सकता है कि इच्छा ना हो बट बैंड वैगन की तरह चाइना के पीछे जाए। मतलब हमारी इच्छा तो नहीं है बट चाइना के पीछे पीछे भाई तू चल, हम भी तेरे पीछे पीछे आते हैं, because we have no choice, हम आपसे टकराव नहीं कर सकते। बट कुछ देश ये भी सोचेंगे क्या चाइना है तो क्या हुआ, चाइना को भी बैलेंस करेंगे। इतने छोटे होके अगर दुनिया में एक सक्सेसफुल अपना रिलेवेंस बढ़ाया है तो चाइना को बैलेंस कर सकते हैं हम, ऐसा भी बहुत सारे देशों को लगता है उनमें से। और किसके साथ वो सोचते हैं अगर हम इंडिया के साथ रहेंगे तो चाइना को बैलेंस करते हैं, और यही आता है अपना भारत पिक्चर में। अब देखते हैं इंडिया और ASEAN क्या है। नाउ ASEAN का भारत को कोई फायदा है या इंडिया को उनका कोई फायदा है? दोनों को एक दूसरे का फायदा होना चाहिए। International relations में क्या मैटर करता है? इंटरेस्ट, हित मैटर करता है। कोई परमानेंट दोस्त या एनिमी यहाँ पे नहीं होता है। तो भारत को क्या एडवांटेज है? मैंने एडवांटेज कहा क्योंकि इसे आपको कन्वर्ट करना है, ये अपॉर्चुनिटी है। डोंट थिंक इतना बड़ा ट्रेडिंग ब्लॉक अगर आपका दोस्त बन जाता है तो साउथ एशिया इंडो पैसिफिक में आपको एक बहुत बड़ा दोस्त मिलता है जो लॉन्ग टर्म में आपको बेनिफिट होगा। कैसे? डोंट यू थिंक अर्लियर कहा जाता था कि यूरोप, अमेरिका, अटलांटिक ये साइड में डेवलपमेंट ज्यादा होती थी, ये साइड था मेन इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का। बट इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अब शिफ्ट हो चुका है और कहां पे आया है? इंडो पैसिफिक। और इंडो पैसिफिक आया तो किसका रिलेवेंस बढ़ेगा? ASEAN as well as India. इतना ही नहीं, कुछ साल पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी डिक्लेयर किया है एक्ट ईस्ट पॉलिसी। पहले लुक ईस्ट था, अभी एक्ट ईस्ट। तो डोंट थिंक इसका भी फायदा इंडिया को होगा। और India as well as ASEAN country क्या चाहते हैं? हमेशा rule based order, rule based चीजें वो चाहती है। And don't you think ASEAN भी नहीं चाहता क्या कि चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़े, इंडिया भी नहीं चाहता चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़े। सो डोंट थिंक दोनों के लिए कॉमन थ्रेट जो है वो चाइना है, तो दोनों के लिए ये फायदा जरूर हो सकता है। इतना ही नहीं, भारत का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है, अगर ASEAN देशों के साथ अच्छा रिलेशन होगा तो डोंट थिंक वहां का डेवलपमेंट करना काफी आसान हो जाएगा।
क्यों? बिकॉज कनेक्टिविटी आ जाएगी, नॉर्थ ईस्ट की भी कनेक्टिविटी हो जाएगी और ASEAN देशों से भी भारत की कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इतना ही नहीं, भारत को एक बहुत बड़ा मार्केट मिल सकता है। Same way for ASEAN also, क्योंकि भारत भी तो एक बड़ा मार्केट है। So don't you think advantage India को बहुत है अगर इंडिया ASEAN के साथ एक अच्छा रिलेशन बिल्टअप करता है। Then comes the next question कि सर किया है नहीं किया? Let us see. ASEAN start कब हुआ? 1967। अब ठीक तरह से देखो, 1967 में जब ASEAN स्टार्ट हुआ था तब उन्होंने भारत को इनवाइट किया था। मैं रिपीट कर रहा हूं, ASEAN कंट्रीज ने किसे इनवाइट किया था? भारत को इनवाइट किया था कि आप भी ज्वाइन कर लो। Then you may से कि सर क्यों नहीं ज्वाइन किया फिर? जैसे मैंने पहले ही कहा था, ASEAN को आप कौन सा ग्रुप कहते हैं? Pro USA. Pro USA group कहा जाता था क्योंकि उसमें से बहुत सारी कंट्री प्रो यूएसए थी। इंडोनेशिया नॉन अलाइन थी, एग्री करता हूं, बट मोस्टली तो प्रो यूएस था। और कोल्ड वॉर में इंडिया का स्टैंड तो क्लियर था कि ना ही हम यूएस के ब्लॉक के होंगे ना ही सोवियत के ब्लॉक होंगे, we will have independent foreign policy. So उस अंदाज से देखेंगे तो वो डिसीजन उस वक्त सही था। बट जैसे ही ASEAN ने अपना काम शुरू किया 1976 के बाद, इमीडिएटली 1992 में इंडिया को सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर का दर्जा मिल गया और वही 4 साल में डायलॉग पार्टनर में कन्वर्ट हो गया। इतना ही नहीं, बाय 2002 दोनों में समिट लेवल के डिस्कशन, मतलब एनुअल मीटिंग स्टार्ट हो गए, मतलब रिश्ते बहुत अच्छे लेवल पे जा रहे हैं। 2010 आने तक दोनों ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन कर दिया गुड्स में, और बाद में वो सर्विसेज में हो गया। नॉट ओनली दिस, 2017 में 25 साल भी कंप्लीट हो चुके दोनों के रिलेशंस के। इतना ही नहीं, दोनों के बीच में अगर आप ट्रेड देखेंगे तो ट्रेड भी काफी बढ़ चुका है। It is more than 110 billion dollar. हाँ, एक चीज है यहाँ पे कि ये ASEAN के टोटल ट्रेड के कितना है, करीबन 2.9%, अप्रोक्सीमेट 3% आप बोल सकते हैं, तो थोड़ा कम है। और क्या है, don't you think India, Myanmar, Thailand ने रीजनल कनेक्टिविटी के बारे में बात की, डिफेंस और सिक्योरिटी की भी चर्चा चल रही है। रिसेंटली ही हमारे प्राइम मिनिस्टर वहां गए तो मैरीटाइम सिक्योरिटी के ऊपर भी बात हो चुकी है। इतना ही नहीं, ट्रैक 1.5 डिप्लोमेसी भी चालू हो चुकी है। ना सम स्टूडेंट में से कि सर ये ट्रैक 1.5 क्या होता है, बताता हूं। लिसन, एक होता है आपका ट्रैक 1 और दूसरा है आपका ट्रैक 1.5 और तीसरा ट्रैक 2। ट्रैक 1 डिप्लोमेसी मतलब गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, 2 मतलब non government to non government, people to people बोल सकते हैं। तो 1.5 बीच में है तो क्या होगा इसमें, गवर्नमेंट प्लस नॉन गवर्नमेंट दोनों के रिप्रेजेंटेटिव होंगे और दोनों एक दूसरे से बात करेंगे। इससे फायदा क्या होगा, लेस फॉर्मल एटमॉस्फेयर में बातें आगे बढ़ सकती है और वही बातें आगे जाके फाइनलाइज की जा सकती है अगर सहमति होगी तो।
नेक्स्ट, फिर अगर इंडिया को और ASEAN दोनों को एक दूसरे का फायदा है सर, तो इशू कहाँ आ रहा है? इशू है भाई कहाँ पे? पहला और सबसे बड़ा पॉइंट मैं हमेशा बोलता हूं वो होता है Economics. और ये क्वेश्चन Upsc ने भी काफी बार पूछा है कि nowadays most of the time foreign policy is influenced by economic factors. So यहां पे भी दिखता है, यस सर अभी कुछ देर पहले आपने कहा कि ट्रेड बहुत अच्छा चल रहा है इंडिया का, यस 130 बिलियन डॉलर्स के आसपास है जो लेटेस्ट फिगर है, बट दिक्कत यहां पे है कि यहां पे इंपोर्ट पार्ट ज्यादा है, तो नुकसान किसका हो रहा है? इंडिया का। ट्रेड डिफिशिएट है, ये तो मानना पड़ेगा। नॉट ओनली दिस, अभी भी इंडिया का एंगेजमेंट जो है वो एज अ ग्रुप से ज्यादा किससे होता है? बायलैटरल बेसिस पे ही ज्यादा हो रहा है। And third and most important, आप चाहे ना चाहे चाइना को इग्नोर करना बहुत मुश्किल है। आप कहोगे कि क्यों सर, चाइना तो दादागिरी करता है साउथ चाइना सी में, चाइना रिविजनरी पावर है, चाइना मिडल किंगडम जैसा बिहेव करता है, वो चाहता है कि चाइना सेंट्रिक वर्ल्ड बनाए, तो क्यों चाइना से? अरे भाई इसका कारण है क्या, चाइना का जो ट्रेड है इनके साथ वो है अराउंड 900 बिलियन डॉलर से ज्यादा, ये जो लेटेस्ट फिगर है। सो don't you think Bharat के तुलना में ये 6 गुना ज्यादा हो चुका है। सो आप चाहे ना चाहे, चाहे चाइना का रिलेवेंस कम करना बहुत ही मुश्किल है। इतना ही नहीं, आपने कनेक्टिविटी की बात की, बट कनेक्टिविटी एक्चुअल में हुई है क्या? Most of the time answer आपको नेगेटिव मिलेगा। And not only this, other regional agreements भी हो चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल आरसेप, जिसमें इंडिया पार्टनर नहीं है। लेटर ऑन इसी वीडियो में हम लोग इसमें थोड़ा डिस्कस करेंगे। Then comes the next question कि सर फिर सॉल्व कैसे करें? अरे भाई बहुत सिंपल है, जो इशू है उसके ऊपर काम करो। इशू क्या है? अगर आपको इकोनॉमी बढ़ानी है, ट्रेड बढ़ाना है, तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है कनेक्टिविटी। आप देशों के बीच में कनेक्टिविटी बढ़ाओ, नॉर्थ ईस्ट को भी फायदा होगा और ASEAN india दोनों को फायदा होगा। दूसरा, टूरिज्म बढ़ाओ, बिकॉज कल्चर में सिमिलैरिटीज है। So don't you think tourism से दोनों देशों को फायदा होगा? When people to people come contact with each other, cultural integration होना काफी आसान हो जाता है और इसका फायदा बहुत होता है दोनों देशों का, not only from people's point of view, national point of view, as well as economic point of view. इतना ही नहीं, क्या करना चाहिए, दुनिया में जो बहुत सारे फोरम्स हैं इंटरनेशनल, उनमें आपको एक साथ आना चाहिए, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस हो या बाकी फोरम्स हो। और क्या, क्वाड प्लस अभी आया नहीं है, बट कहता हूं मैं कैसे। डोंट यू थिंक चाइना बहुत डोमिनेट कर रहा है, सबको पता है, इसलिए क्या फॉर्म हो चुका है क्वाड। क्वाड में कौन से देश है? US, India, Japan and Australia. कहा जाता है ये एंटी चाइना ग्रुप है। So don't think China south east south.
जो कि साउथ ईस्ट एशियन नेशंस को पसंद नहीं है। सो अगर क्वाड को एक्सपांड कर सकते हैं, don't you think it will act as a pressure on China? क्यों नहीं हो सकता? अगर ब्रिक्स का ब्रिक्स प्लस हो सकता है तो क्वाड क्यों नहीं प्लस हो सकता? क्वाड प्लस अगर करेंगे तो फायदा इंडिया को भी, यूएस को भी है, as well as ASEAN nations को भी है। Not only this, maritime security जो है, जो मैंने अभी कहा इंडो पैसिफिक, इनमें दोनों को एक साथ काम करना होगा, जिसका एग्रीमेंट आई थिंक इस बार हो चुका है, एक मत हो चुका है। Now comes the last point, that is कि सर अभी लेटेस्ट समिट हुआ था, यस समिट हुआ था, और इस समिट में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कुछ बारह पॉइंट्स कहे और दो जॉइंट स्टेटमेंट भी हो चुकी है। कौन सी? एक मैरीटाइम कोऑपरेशन जो मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरा फूड सिक्योरिटी के ऊपर स्टेट, जॉइंट स्टेटमेंट आ चुका है। और जो बारह फीचर्स कहे उसके पीछे एक कारण भी था। डोंट यू थिंक कुछ दिन पहले चाइना ने अपने मैप्स में कुछ सुधार बदल किए। क्या है वो? चाइना टेरिटोरियल क्लेम कर रहा है, कहां पे? साउथ चाइना सी के बाकी एरियाज में। इतना ही नहीं, इंडिया के भी कुछ एरिया पे वो क्लेम कर रहा है, जो कि इंडिया ने तो रिजेक्ट किया है, बट ASEAN के जो मेंबर्स है, मलेशिया, वियतनाम, फिलीपींस, इन्होंने भी कहा है कि भाई ये गलत है। मतलब सबको पता चल रहा है कि चाइना अननेसेसरी एग्रेसिवली बिहेव कर रहा है। अननेसेसरी मैं कह रहा हूं, शायद इसके लिए यह भी कारण हो सकता है कि चाइनीज प्रेसिडेंट का weakening power because of their internal economy. कभी-कभी होता है ना, आपके इंटरनल इश्यूज होते हैं, इसलिए आप बाहर कुछ इशू क्रिएट करते हैं, वो कुछ हो सकता है। तो ये बारह पॉइंट कौन से है? मोस्टली बारह पॉइंट्स अगर आप देखेंगे तो multi modal connectivity, economics, global south concern, mission life, then India की जो मेडिसिन है उसके बारे में, इंडिया का जो बहुत अच्छा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया है उसके बारे में, एंड ऑब्वियसली मैरीटाइम सिक्योरिटी के बारे में। देन कम्स द नेक्स्ट कि सर ये आरसीईपी क्या है? आरसीईपी का फुल फॉर्म है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। कितने मेंबर्स थे? दस प्लस तीन प्लस तीन इक्वल्स टू पंद्रह। आप कहोगे कि सर ये तो सोलह होना चाहिए, एक कम है। कौन कम है? भारत कम है। कैसे? दस मतलब ASEAN के मेंबर हो गए, तीन मतलब चाइना, साउथ कोरिया और जापान हो गए, और बाकी तीन कौन थे? इंडिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया। इसमें से इंडिया चला गया तो ऑब्वियसली कितने बचे? पंद्रह। निगोशिएशन कब से हो रहे थे? दो हज़ार बारह से। कंप्लीट कब हो गया? दो हज़ार बीस। तो then comes the next question कि सर फिर इंडिया ने क्यों नहीं ज्वाइन किया? इंडिया के कुछ कंसर्न्स से। अब देखते हैं कंसर्न्स क्या थे, ये मेंस के लिए काम में आएगा। इंडिया का पहला कंसर्न था कि मैन्युफैक्चरिंग में कौन आगे है? चाइना आगे, ASEAN के कंट्रीज आगे। सो डेफिनेटली मैन्युफैक्चरिंग में वो हमारे यहाँ पे माल डंप करेंगे चाइनीज, तो इंडिया का नुकसान है, इंडिया का डोमेस्टिक जो इंडस्ट्री है उसको नुकसान सहना पड़ेगा। तो मैन्युफैक्चरिंग में तो चाइना और ASEAN आगे है। डेयरी में न्यूजीलैंड वगैरह बहुत आगे है।
सो डेयरी और एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर वो आ गए तो डेफिनेटली नुकसान किसका होगा? हमारे यहाँ के फार्मर्स का होगा, किसानों का होगा, इंडस्ट्री का होगा। तो भारत ने कहा कि भाई ये चीजें बहुत बड़े कंसर्न है। इतना ही नहीं, सबसे बड़ा कंसर्न चाइना है। क्यों? चाइना के साथ ऑलरेडी ट्रेड डिफिशिट चल रहा है और ऊपर से अगर आरसीईपी में ज्वाइन कर दिया तो चाइना सारा माल कहाँ पे डंप कर देगा? इंडिया में ही कर देगा। तो इंडिया का इसलिए रूल्स ऑफ ओरिजिन का भी कंसर्न था कि चाइना हो सकता है उसका माल डायरेक्टली इंडिया पोस्ट करने की जगह पे वाया ASEAN आरसीईपी के थ्रू इंडिया में लेके आ सकता है। सो इससे प्रॉब्लम कैसे होगी इंडिया को? सो इंडिया ने कहा कि ये हमारे कंसर्न है, manufacturing, dairy, agriculture and China, rules of origin वगैरह। एंड इंडिया चाहता था कि सर्विसेज पे भी बात हो, जिसके बारे में ज्यादा सहमति नहीं हुई। तो ऑब्वियसली इंडिया ने डिसाइड किया हम इससे बाहर रहेंगे, हम इसमें नहीं होंगे। नेक्स्ट कम्स अ क्वेश्चन, फिर इंडिया का डिसीजन सही था या गलत? मैं एक बात बताता हूं, RCEP is going to be one of the world largest trading bloc, largest मैंने कहा, बहुत बड़ा पॉपुलेशन का ब्लॉक है, तो इससे बाहर रहना क्या भारत के फायदे का है? आप सोचो थोड़ा इसके बारे में। नेक्स्ट, अब मेंस का क्वेश्चन देखते हैं, वही क्वेश्चन जो आरसीईपी से रिलेटेड है। क्या do you think India should review its position on RCEP? RCEP को आपको क्या लगता है इंडिया का पोजीशन चेंज होना चाहिए? क्यों? Because कुछ लोग कहते हैं भाई कितना दिन आप कंपटीशन से बाहर रहोगे, इतने बड़े ट्रेडिंग ब्लॉक से आप क्यों बाहर रह रहे हैं? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन तो ठीक तरह से नहीं चल रहा है, एपेक में तो आप हो नहीं, ट्रंप जैसे लीडर्स अगर रहेंगे तो पॉलिसीज के इश्यूज, तो इससे बेटर है आरसीईपी ज्वाइन करो। आपको क्या लगता है उसका आंसर आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन, फॉलोइंग कंट्रीज, और इसमें से कौन-कौन से कंट्रीज के साथ फ्री ट्रेड पार्टनर्स ASEAN का है। ये Upsc में क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, अगर आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में पोस्ट करना। सो don't think ASEAN का वीडियो देख के एक बात तो पता चलती है कि देश छोटे-छोटे होके भी अगर वो चाहे, डाइवर्सिफाइड है, बहुत बड़े अंतर है, फिर भी अगर एक साथ आते हैं तो सबका विकास हो सकता है। नो डाउट चैलेंजेस है, बट अगर आप सहमति से चैलेंजेस फेस करोगे तो ASEAN के तरह से सब एरियाज की डेवलपमेंट हो सकती है, इसीलिए इसे ASEAN वे भी कहते हैं। I hope आपको वीडियो ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। Thank you very much.